सरसों के अंदर जो फ्लावरिंग अवस्था है वो स्टार्ट हो चुकी है। इस फ्लावरिंग अवस्था के अंदर काफ़ी कुछ बातों का अगर किसान साथी ध्यान रख लेते हैं तो वहाँ पर आपकी जो पैदावार है वो अच्छी निकलती है। सबसे पहले तो ये रहता है कि आपकी जो बाली है, इसके अंदर जो दाना बनेगा वो उसके अंदर खाली दाना ना रहे, यानी कि तेल की जो मात्रा वो भी अच्छी है, वह दाना जो है पूर्ण रूप से भर जाए। तो उसके लिए सबसे पहले एक या दो जो आप माइक्रोन्यूट्रेंट का स्प्रे है वो अवश्य करें। माइक्रोन्यूट्रेंट के साथ आप 100 ग्राम या 120 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से जो बोरोन आता है उसको ज़रूर मिक्स करें। 120 से लेकर 125 ग्राम भी आप डोज रख सकते हो, क्योंकि सर्दी का मौसम है, यहाँ पर जो बोरोन है वो आपका नुकसान नहीं करेगा। प्रति एकड़ स्प्रे की जो मात्रा है पानी की, वो आपको लेनी है डेढ़ सौ लीटर या 160 लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से। उसके बाद में इस अवस्था के बाद में सबसे अधिक जो खतरा है वो रहता है, क्योंकि रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है वो सत्तर परसेंट से ज़्यादा हो जाती है। अभी आप देख रहे हो कि ओस जो है वो गिर रही है पानी, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है वो सत्तर से ज़्यादा है। तो इस समय जो एल्बुगो नाम की फंगस है, जिसे आप वाइट रस्ट फंगस बोल देते हो, उसका जो एक्टिव होने का चांस है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाते हैं। सबसे पहले आपको जो इसकी निशानी है इस फंगस की, वाइट रस्ट की या सफ़ेद रोली रोग जो भी आप इसे बोल देते हो, तो पत्ते का आप निचला हिस्सा देखो, वहाँ पर हल्के हल्के टिमकी या फिर जो दाने आपको दिखाई देंगे। उसके बाद में ये जो फंगस है वो ऊपर की ओर चली जाती है, जहाँ पर आपका जो फ्लावर है वो रहता है। ये फ्लावर का पूरा का पूरा जो पार्ट है उसको डैमेज कर देती है। जिस पार्ट को ये लगती है वहाँ पर जो फलियाँ वो नहीं बनती, जिस कारण हमारी जो पैदावार है उसके ऊपर काफ़ी मात्रा में जो नुकसान है वो उठाना पड़ता है। माइक्रोन्यूट्रेंट का स्प्रे आप जैसे करते हो उसके तीन या चार दिन के बाद या फिर पहले आप फंजीसाइड का जो स्प्रे है वो निकाल सकते हो। आपको मैं मेन मेन जो फंजीसाइड है वो बताता हूँ। सबसे पहले हमारा जो इसके ऊपर सबसे अच्छे रिजल्ट है वो मिलते हैं टेबू प्लस में सल्फर का कम्बिनेशन आता है, जिसे आप ब्रांड नेम हारू के नाम से जानते हो या फिर अदर कंपनी का भी ये जो टेक्निकल है वो आप ले सकते हो। मात्रा आपको प्रति एकड़ लेनी है तीन सौ पचास एम एल के आसपास और डेढ़ सौ लीटर जो पानी है वो आपको यूज़ करना है। उसके बाद में या फिर आप यूज़ करते हो अजोक्सी प्लस में टैबुकोनाजोल का कम्बिनेशन आता है, उसकी जो डोज है वो आपको लेनी है 220 से लेकर 230 एम एल या फिर 250 एम एल के हिसाब से प्रति एकड़ आप इसे यूज़ कर सकते हो। कुछ एक ऐसे फार्मर है जो थोड़ा सा जो बजट है वो उठा सकते हैं, तो उनके लिए सबसे बेस्ट जो टेक्निकल है वो रहेगा एजोक्सीस्ट्रोबिन प्लस में डाइफेनाकोनाजोल 200 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी जो डोज है वो आप रख सकते हो। बाकी अदर भी न्यूट्रेंट आते हैं जिनके यहाँ लगे कि ज़्यादा दिक्कतें नहीं आ रही है। हर साल आप सरसों अगर फार्मर लगाते हैं तो उनको पता है कि मेरे खेत के अंदर ज़्यादा जो मेजर समस्या वो नहीं आती, तो वो बारह तिरसठ आता है कार्बनिज्म प्लस में मैनकोजेब चार सौ एम एल या फिर साढ़े तीन सौ ग्राम के हिसाब से प्रति एकड़ आप उसका भी जो स्प्रे वो कर सकते हो। आपके यहाँ इस बीमारी की जो रोकथाम है वो हो जाती है। उम्मीद करता हूँ किसान साथियों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।